ANNAPURNA UPANISHAD, प्रस्तुतकर्ता Svayam Prakash Sharma, सातवां भाग। सातवें भाग में उपनिषद के पांचवें अध्याय के आखिरी साठ श्लोक हैं। यह उपनिषद का अंतिम भाग है जिसमें Ribhu Nigadha को आत्मा, ब्रह्म, मुक्ति इत्यादि के बारे अपना उपदेश पूर्ण करते हैं, जिसके साथ ANNAPURNA UPANISHAD भी संपन्न हो जाता है। उपनिषद Ribhu अपना वक्तव्य जारी रखते हुए Nigadha से कहते हैं, यह मित्र है, यह शत्रु है, यह मन है, यह अनजान व्यक्ति है। इस प्रकार का ज्ञान मुझे कभी होता नहीं। हे ब्राह्मण, मुझे तो कोई भी स्नेह छूता नहीं है। सभी छिपे प्रभावों से छुटकारा पाकर मेरा मन वृद्ध अवस्था तथा मृत्यु से मुक्त हो गया है। जिस मन में छिपे प्रभाव निहित होते हैं उसे ज्ञान कहते हैं। जो जानने वाला ज्ञाता है वह तो वो मन है जिसने छिपे प्रभावों से छुटकारा पा लिया है। जब मन को अस्वीकार किया जाता है, जब मन को नकार दिया जाता है, तब हर तरफ का जो द्वैत होता है वह द्वैत भंग हो जाता है और जो बाकी बचा रहता है वह तो शांत परम एक ही ब्रह्म है जो शुद्ध और बेरोक है। वह अंतहीन, वह अजन्मा, वह अप्रकट, वह वृद्ध न होने वाला, वह शांत, वह कभी भी समाप्त न होने वाला, अद्वैत, आरंभहीन व अंतहीन है। वह तो ब्रह्म की पहली समझ है, ब्रह्म की पहली पकड़ है। एक बिना आरंभ और अंत के पूरी तरह आत्मा शुद्ध, व्यापी, आकाश से भी अति सूक्ष्म, बिना संदेह तुम तो वही ब्रह्म हो जो जगह, समय इत्यादि द्वारा निर्धारित नहीं है, जो अति शुद्ध है, जो सदा उदय हुआ हुआ है, जो सर्वव्यापी है, वह एक अंत जो ब्रह्म है, वह ब्रह्म तो सब कुछ है, वह ब्रह्म तो सर्वस्व है। तुम वह शुद्ध आत्मा ब्रह्म बनो। सब कुछ तो यही शांत एक है जो बिना आरंभ, मध्य और अंत के है। वह सर्वस्व तो आत्मा है जो दोनों जीव और गैर जीव है। इस प्रकार सोचते हुए तुम खुश हो जाओ। मैं ना तो बंधा हुआ हूं, ना ही मैं मुक्त हूं। मैं तो वास्तव में बेरोक ब्रह्म हूं। मैं तो सब प्रकार के द्वैत से मुक्त हूं। मैं तो सतचित आनंद हूं।
वस्तुओं के सारे हुजूम को दूर रखते हुए तुम तो सदा आत्मा को समर्पित रहो और तुम्हारा मन सदा शांत हो। यह ठीक है, यह ठीक नहीं है, ऐसा सोचना ही तुम्हारे फैले हुए दुख का बीज है। जब निष्पक्षता की अग्नि से इसे जला दिया जाता है, तब दुख के अवसर भी नहीं रहते। पहले तो तुम अपने ज्ञान को और बढ़ाओ। यह तुम शास्त्रों से अच्छी तरह परिचय से तथा पवित्र लोगों की संगत से करो। जो सच्चा, वास्तविक तथा अंतिम ब्रह्म है, जो अति शुद्ध है, जो शाश्वत है, जो बिना आरंभ और अंत के है, वह ब्रह्म तो जो रूप बदलने वाला हर प्रकार का जीवन है, वह ब्रह्म तो उस सब का उपचार है, उस सब का इलाज है। वह ब्रह्म ना तो खुरदरा मोटा है, ना ही वह दूरी पर है। वह ना तो ठोस है, ना वास्तविक है, और ना ही वह दृश्यमान है। ब्रह्म तो स्वादहीन तथा गंधहीन है, उसे तो जाना नहीं जा सकता। वह तो अज्ञेय है और वह तो अतुलनीय है, उस जैसा दूसरा कोई नहीं है। हे अच्छे अनुशासित ऋषि, मुक्ति प्राप्त करने के लिए व्यक्ति उस बिना शरीर वाली आत्मा पर जो ब्रह्म है उस पर ध्यान लगाए, जो सच्चित आनंद है उस पर व्यक्ति यह सोचकर ध्यान लगाए कि मैं वह ब्रह्म हूं। परम ब्रह्म और जीव की जो एकता है, एकाग्रता तो उस एकता के संबंध में ज्ञान की ही उत्पत्ति है। वह परम ब्रह्म तो वास्तव में शाश्वत है, वह सर्वव्यापी है, वह अपरिवर्तनीय है और वह बेदाग निष्कलंक है। परम आत्मा तो एक है, लेकिन माया के कारण वह बढ़ जाती है, वह विभाजित हो जाती है, लेकिन अपने सार में वह बढ़ती नहीं। इसलिए वह अद्वैत अकेला ही अस्तित्व में है। वहां बहुत या कई नहीं है, वहां तो अनुभव वाला जीवन भी नहीं है। जैसे घड़े के आकाश को घड़े वाला आकाश कहते हैं और बाहर वाले विशाल आकाश को महान आकाश कहा जाता है, वैसे ही भ्रम के कारण आत्मा को भी दो तरह से पुकारा जाता है, जीव और ईश्वर।
जब योगी के मन में सर्वव्यापी आत्मा निरंतर बिना रुकावट के प्रकाशमान होती है, तब व्यक्ति अपनी ही आत्मा बन जाता है। एकाग्रता या ध्यान की अवस्था में जब व्यक्ति परम ब्रह्म के साथ लय में होता है, तब व्यक्ति कोई जीव नहीं देखता। तब उस अवस्था में व्यक्ति बिल्कुल अकेला होता है। अब मुक्ति तक पहुंचने की अलग-अलग सतहों पर आते हैं। जो पहली सतह है जहां मुक्ति की इच्छा पैदा होती है, वह सतह तो शास्त्रों की घनिष्ठता द्वारा, पवित्र लोगों की संगत द्वारा, अनुशासन के अभ्यास तथा वैराग्य द्वारा चिन्हित है। दूसरी सतह जांच पड़ताल द्वारा चिन्हित है। तीसरी सतह अपने सारे उपसाधनों के साथ ध्यान से चिन्हित है। चौथी सतह घोलने वाली सतह है, जहां सभी छिपे प्रभाव घुल जाते हैं। पांचवी सतह हर्ष से उन्मत्त है। यह शुद्ध संज्ञानात्मक अवस्था है। यह जीवन में मुक्त व्यक्ति की अवस्था है। यह अवस्था ऐसी है कि व्यक्ति आधा जागा हुआ और आधा सोया हुआ है। छठी सतह गैर संज्ञानात्मक है। यह अवस्था गहरी नींद की अवस्था के समान है, जिसकी प्रकृति शुद्ध तथा विशाल आनंद है। सातवीं सतह चिन्हित है एकता से, अतिशुद्धता से तथा कोमलता से। यह तो वास्तव में बिना शर्तों की मुक्ति है। यह निष्क्रिय शांत अवस्था है। वह अति उत्तम अवस्था जो चौथी के परे है, जो अपने सार में निर्वाण है, वह तो अति उत्तम तथा विकसित सातवीं सतह है। यह मनुष्यों के क्षेत्र में नहीं आती। जो पहली तीन सतह हैं वे तो केवल जागने की अवस्था है। चौथी सतह स्वप्न की अवस्था कहलाती है, जहां दुर्भाग्यवश जगत स्वप्न जैसा लगता है। पांचवी सतह जीवन मुक्ति की अवस्था है, जहां व्यक्ति आधा जागा हुआ और आधा सोया हुआ होता है। इसके विपरीत जो छठी सतह है, जो गैर संज्ञानात्मक है, उसे चौथी अवस्था कहा जाता है। जो सबसे उत्कृष्ट सातवीं सतह है, वह चौथी अवस्था से परे की अवस्था है, जो मन और शब्दों की सीमा क्षेत्र से परे है और जिसकी पहचान स्वयं प्रकाशित जीव ब्रह्म से ही की जाती है।
यदि संज्ञान की इंद्रियों को अपने आप में वापस खींच लेने के कारण किसी भी वस्तु की अनुभूति नहीं होती, तब तो बिना संदेह व्यक्ति में दृष्टि की महान समानता है, जिसके कारण व्यक्ति वास्तव में मुक्त हो जाता है। मैं मरता नहीं, ना ही मैं जीता हूं। ज्यादातर अनअस्तित्वमान होने के कारण मैं अस्तित्व में भी नहीं हूं। आत्मा के सिवाय मैं तो कुछ भी नहीं हूं। इस प्रकार सोचता हुआ बुद्धिमान जीवन मुक्त कभी शोक नहीं करता। मैं बेदाग हूं, मैं बूढ़ा नहीं होता और ना ही मैं किसी से जुड़ा हुआ हूं। मेरे छिपे प्रभाव शांत किए जा चुके हैं। मैं अविभाज्य हूं। मैं तो वास्तव में आत्मा आकाश हूं। इस प्रकार सोचते हुए व्यक्ति कभी भी शोक नहीं करता। अपने मैं पने, अपने अहंकार से छुटकारा पाए हुए, शुद्ध, जागा हुआ, अमर, मैं शांत हूं। सभी दिखावे मेरे लिए शांत हो गए हैं। ऐसे सोचते हुए व्यक्ति, ऐसे, ऐसा सोचता हुआ व्यक्ति कभी शोक नहीं करता। मैं तो उस परमात्मा के साथ एक हूं जो परमात्मा प्रत्येक घास के नोक पर निवास करता है, जो परमात्मा आकाश में निवास करता है, जो परमात्मा मनुष्यों में निवास करता है, जो परमात्मा पर्वत में निवास करता है और जो परमात्मा देवों में निवास करता है। इस प्रकार सोचते हुए व्यक्ति कभी भी शोक नहीं करता। वस्तुओं के संबंध में सब मानसिक निर्माणों का को ठुकराते हुए उन सबसे अच्छी तरह ऊपर उठकर तुम तो उस विचार पर टिके रहो कि मैं जो मुक्त हूं, मैं तो वह परम ब्रह्म हूं जो बचा रहता है। शब्दों के क्षेत्र से परे वस्तुओं के लिए लालायत होने की स्थिति से छुटकारा पाए हुए, जलवायु के स्वाद के आनंद से भी अप्रभावित, उससे भी अनुत्तेजित, वह तो आत्मा में ही अपने आप आनंद प्राप्त करता है। सभी कार्यों को त्यागता हुआ, सदा संतुष्ट, सदा स्वतंत्र, वह ना तो गुणों से, न पाप से, न अन्य किसी से दूषित होता है। जिस प्रकार दर्पण अपने प्रतिबिंबों से दूषित नहीं होता, ठीक उसी प्रकार ब्रह्म को जानने वाला भी कर्मों के फलों से भीतर से दूषित नहीं होता।
वह स्वतंत्रता से आम लोगों के बीच चलता फिरता है। सम्मानित किए जाने पर उसे खुशी नहीं होती और शरीर को यातना दिए जाने पर उसे दर्द नहीं होता। वह तो प्रशंसा तथा परिवर्तन से परे है। वह ना तो पूजा को पहचानता है, ना वह पूजा की जा रही वस्तु को। वह एक ही समय पर शिष्टाचार के कोड्स के अनुरूप भी है और उनसे उदासीन भी है। वह अपना शरीर पवित्र से पवित्र स्थल पर या अति अपवित्र स्थल पर त्याग सकता है। एक बार ज्ञान जीत लिया जाता है, तब व्यक्ति ब्रह्म को जानने वाला ज्ञानी बन जाता है। वह कर्मों के सभी छिपे छिपे प्रभावों से मुक्त हो जाता है। बंधन का कारण तो मानसिक निर्माण है, इसे छोड़ दो। मुक्ति तो मानसिक निर्माण की गैर मौजूदगी, उसके अभाव में आएगी। इसका दृढ़ता से अभ्यास करो। वस्तुओं के संदर्भ में, ज्ञान इंद्रियों और उनके संपर्क में, इन सब के प्रति तुम सदा सावधान रहो। मानसिक निर्माणों की अवस्थाओं से तुम सदा और स्थिरता से बचकर रहो। वस्तुओं के आगे तुम कभी भी झुकना मत, ना ही अपनी पहचान तुम अपनी ज्ञान की इंद्रियों से करो। सभी निर्माणों को त्याग कर जो बचा रहता है, तुम तो उसमें अपनी पहचान करो कि तुम वो ब्रह्म हो। यदि तुम्हें कुछ भी खुशी देता है, तब तो जान लो कि बंधन के अवस्था में तुम अभी भी अनुभव वाले जीवन में हो। और उसके विपरीत यदि तुम्हें कुछ ही कुछ भी खुशी नहीं देता तो जान लो कि तुम वास्तव में मुक्त हो। हर प्रकार की वस्तुओं के बहुतायत में, चाहे वे चल हों या वे अचल हों, घास इत्यादि से लेकर जीवित शरीरों तक, कुछ भी ऐसा ना हो जो तुम्हें खुशी दे। मैं पने या अहंकार के अभाव में और उसे नकारने से एक ही समय पर अस्तित्वमान व अनस्तित्वमान जो अजुड़ा हुआ या स्वतंत्र बचा रहता है, जो वही आत्मा है, जो अति शुद्ध है और जो दृढ़ है, उसे चौथी अवस्था कहते हैं।
वह अति शुद्ध समानता जो जीवन मुक्त का सार है, वह तो साक्षी की अवस्था है। उसे ही अनुभवजन्य प्रयोग में चौथी अवस्था कहते हैं। यह ना तो जागना है, ना ही यह स्वप्न है। यह मानसिक निर्माणों के लिए, यहाँ मानसिक निर्माणों के लिए कोई जगह ही नहीं है, कोई गुंजाइश ही नहीं है। ना ही यह गहरी नींद की अवस्था है, क्योंकि इसमें जड़ता शामिल नहीं है। जो शांत और सीधे साधे हैं उनके लिए यह जगत जैसा है, यह जगत वैसे ही भंग हो जाता है और तब यह चौथी अवस्था है। जो व्यक्ति जागृत नहीं हुए हैं उनके लिए तो जगत अपनी बहुलता में अपरिवर्तनीय है, द्वैत से भरा है। जब भावना का पहलू छोड़ दिया जाता है और जब समानता हावी हो जाती है और जब मन विखंडित हो जाता है, तब चौथी अवस्था आ जाती है। बहुसंख्य वस्तुनिष्ठ या जो ऑब्जेक्टिव मैनिफोल्ड है उसको नकारना शास्त्रों का सिद्धांत है, जिसके द्वारा आत्मा को स्थापित किया जाता है। यहां ना तो विद्या है, ना अविद्या है, ना ही यहां माया है। यह तो अनथका शांत ब्रह्म है। आत्मा के साफ सुथरे आकाश में, जिसे ब्रह्म कहते हैं, जिसका सार शांति और समानता है और जो सभी शक्तियों से युक्त है, आत्मा के उस आकाश में तो व्यक्ति अनिवार्य रूप से शांत हो जाता है। हे पापहीन, सब कुछ त्याग कर तुम तो एक विशाल मौन के साथ दृढ़ता से जुड़ जाओ। निर्वाण में गोता लगाए हुए, विधिवत तर्क से ऊपर उठे हुए, तुम्हारा मन क्षीण और तुम्हारी बुद्धि शांत। शांत मन के साथ सदा भीतर की ओर देखते हुए, अति शुद्ध छलकते हुए भीतरी ज्ञान के साथ तुम तो आत्मा में एक गूंगे, बहरे और अंधे की तरह निवास करो। हे ब्राह्मण, पूरी तरह जागे हुए भी तुम तो अपने सभी काम गहरी नींद में करो। भीतर से सब कुछ को त्याग दो और जैसा अवसर हो वैसे ही तुम बाहरी तौर से काम करो।
इस बात को समझ लो कि मन का होना ही दुख है और मन को त्याग देना, मन को छोड़ देना ही खुशी है। इसलिए वस्तुओं की गैर पहचान से तुम मन को आत्मा के आकाश में क्षीण करो। सुंदर और बदसूरत को देखते हुए जो व्यक्ति सदा पत्थर की तरह अप्रभावित अचल रहता है, इस प्रकार अपने ही प्रयास से वह अनुभवजन्य जीवन पर विजय प्राप्त कर लेता है। जो वेदांत में छिपा है, जो बीते हुए युगों में पढ़ाया गया है, वह सब ऐसे व्यक्ति को कभी नहीं बताना चाहिए जो शांति में स्थापित नहीं है, या जो पुत्र या पुत्री नहीं है, या जो शिष्य नहीं है। जो कोई भी गुरु के आशीर्वाद से ANNAPURNA UPANISHAD का अध्ययन करता है, वह तो जीवन मुक्त हो जाता है और वह तो स्वयं ब्रह्म है। हाँ, वह तो जीवन मुक्त हो जाता है और वह तो स्वयं ब्रह्म है। यही है यह उपनिषद। इसके साथ ही सात भागों वाला ANNAPURNA UPANISHAD संपन्न हुआ। ओम शांति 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 ओम।